जीवन मंत्रा योगध ध्यातम और आयर्वेथ की वो तृवेरीनी है जिस से आपका जीवन बनेगा स्वस्थ और निरोग्व दोस्तो जीवन मंत्रा को आप जो आज ही सबस्क्राइब कीजिए, लईक कीजिए और शेयर कीजिए क्योंकि जीवन मंत्रा के जो नुस्खे और तरीके होते हैं वो एक्सपर्ट्स की राय के मताविक होते हैं इसलिए चैनल को आज और अभी सब्सक्राइब कर लें आप चाहते हैं कि नॉटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले तो बेल आइकन को प्रेस कीजिए नॉटिफिकेशन आप पाईए घर वेठे वो भी फ्री में दोस्तो हर किसी को मुलायमा और चमकदार तवचा चाहिए लेकिन अगर तवचा पर बड़े बड़े पोर्स हों तो चेहरा बेजान और गड़ों से बरने लगता है खुले रोम चिदर की समस्या आजकल आम है आईली स्किन वाले लोगों को ये परिशानी ज्यादा होती है उम्र के साथ ये चिदर बड़े होते जाते हैं क्योंकि तवचा अपना लचीला पन खो देती है जिसे रोम चिदरों की संरचना कमजोर हो जाती है कई बार गलत मसाज की वज़े से भी पोर्स खुल जाते हैं इसके अलावा तेलिय ग्रंतियों में बहुत ज्यादा तेल निकलने वसा शरकरा से वने खाते पदार्थ हों पाष्ट फूर्ड वे शराब का सेवन करने से भी रोम चिदर खुलते हैं लेकिन इन कुछ घरेलू निस्खों की मदद से रोम चिदरों को खुलने से रूखा जा सकता है दरसल इन निस्खों को अपनाने से इसकिन में कसाब आता है जिसे पोर्स छोटे हो जाते हैं तो इसके लिए क्या करना है सबसे पहले आप अच्छे से अपना चेहरा साफ कीज उसके बाद आप बेशन नीवू और दही का प्रियोग कर सकते हैं बेशन में नीवू करहस गुलाब जल और दही मिक्स कर ले और फिर पेस्ट को मास्क की तरह चेहरे पर लगाए और सूखने के बाद चेहरा दो ले फिर आप आइस क्यूब का प्रियोग करें चेहरे पर टमाटर के रस को रूज में डोबो कर चेहरे पर लगाएं और हल्के हाथों से मसाज करें 20 मिनिट तक आप इसे लगा रहने दें उसके बाद चेहरा दोलें इससे आपके चेहरे में कसाब आएगा टमाटर के गूदे में एक चमच चंदन पाउडर और एक चमच लेमन पाउडर मिक्स करके चेहरे पर लगाएं सूखने पर चेहरा दोलें पोर्ज की समस्या खत्म हो जाएगी शेहद का भी प्रियोग कर सकते हैं शेहद को आप फेस मस्क की तरह लगा सकती हैं शेहद में नीवू का रश, चीनी मिला कर पेश्ट तयार करें और चेहरे की मसाज कर लें कुस देर ऐसे ही छोड़ दें, बाद में गुनगुने पानी से दोलें आप पाउडर बाले दूद में भी शेहद मिक्स करके चेहरे पर लगा सकती हैं गुलाब चल इसके लिए आपको वरदान साबित होगा, अगर आपकी स्किन ओईली है तो पोर्स बंद करने के लिए चेहरे पर तेल साफ करने के लिए कथे में रोज वाटर डाल कर लगाएं कथे की मातरा ज्यादा ना हो, मसूर के दाने के बराबर आपकी मातरा होनी चाहिए आप दही का भी उपयोग कर सकते हैं क्योंकि दही एक क्लिंजर की तरह काम करता है, इसमें मौझूद लैक्टिक एसिड पोर्स में फसी गंदगी को साफ करने में मदद करता है और इसकिन में कसाब आता है इसे जुरियां भी कम होती है, बस एक चमस दही को 10 मिनिट के लिए चेहरे पर लगाएगे आप सेव साइडर सिरके का भी इस्तिमाल कर सकते हैं, एपल साइडर सिरका एक प्राकरतिक और स्ट्रिंजेंट है इसे कॉटन की मदद से चेहरे पर लगाएं, इसे आपकी तोचा में कसाब आएगा और और चोटे हो जाएगे जीवन मंत्रा में आज इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई विशे के साथ तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें